गाइस कैसे हैं आप सब? Welcome back to my cooking style. And मैं आपको बाहर का वेदर दिखा रही हूँ। कितना क्लाउडी क्लाउडी वेदर हो रखा है इस टाइम पे। और ये वाला वेदर मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो आज का एक रेसिपी ब्लॉग है। मैं आपके साथ बहुत सारी रेसिपी शेयर करूँगी। Evening snack and dinner routine. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैं अभी evening में बना रही हूँ पटल, आलू एंड प्याज के पकौड़े। तो मैं आपको दिखा रही हूँ कि मैंने कैसे कट किया है इसे। प्याज को लंबा लंबा कट किया है, पोटैटो को राउंड शेप में एंड एक पटल को मैंने थ्री पीसेस कर दिए हैं। यहाँ पे मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट ऐड कर रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर लीजिएगा। एंड हाफ़ टेबल स्पून मैं यहाँ पे टर्मरिक पाउडर ऐड कर रही हूँ। देन इसको मिक्स कर दूँगी और साइड में रख दूँगी चार से पाँच मिनट रेस्ट होने के लिए। यहाँ पे मैंने चावल का आटा ले लिया है वन टेबल स्पून एंड बेसन ले लूँगी चार से पाँच टेबल स्पून। आप जितने क्वांटिटी में बना रहे हैं आप उतने क्वांटिटी में इसका बैटर बना लीजिए। एंड यहाँ पे मैंने सॉल्ट ऐड किया है एंड थोड़ा टर्मरिक पाउडर ऐड कर दूँगी। उसके बाद थोड़ा सा खाने का सोडा ऐड कर दूँगी। आप खाने का सोडा स्किप भी कर सकते हैं। अगर आप बेसन के बैटर को रेस्टिंग टाइम थर्टी मिनट से ऊपर देते हैं तो मुझे थोड़ा जल्दी बनाना था इसलिए मैंने ऐड कर दिया। एंड मैं आपको थोड़ा ग्रीन चिली दिखा रही हूँ जिसे मैं फ्राई करूँगी, डीप फ्राई करूँगी। पकौड़े के साथ काफ़ी अच्छा लगता है। तो आपको एक नॉर्मल बैटर बना लेना है, जैसे पकौड़े को तलने के लिए हम लोग बनाते हैं। तो यहाँ पे ऑयल मेरा गर्म हो गया। यहाँ पे मैंने पटल वाले पकौड़े को ऐड कर दिया है। इसे लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक हम फ्राई कर लेंगे। काफ़ी टेस्टी लगता है। आप एज ए स्नैक के साथ भी खा सकते हैं, दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं, साइड डिश की तरह या ऑल ओवर कभी भी खा सकते हैं। हम इंडियंस को पकौड़े बड़े अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पे पटल वाले पकौड़े फ्राई कर दिए मैंने सारे। अब इसमें आलू वाले पकौड़े फ्राई करूँगी।
तो यहाँ पे मैंने सारे आलू के पकौड़े को फ्राई करने के लिए डाल दिया था और इसे भी सेम प्रोसेस है, लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ कि जो बैटर मेरा बचा हुआ था और जो ऑनियन मैंने कट करके रखा था, उससे मैं ऑनियन का पकौड़ा बना दूँगी। इससे होगा क्या कि मेरा ऑनियन भी, मेरा जो बेसन था उसका जो बैटर था वो बच गया था, वो बर्बाद नहीं होगा। एंड साथ ही मैंने यहाँ पे जो ग्रीन चिली आपको दिखाया था उसे भी मैंने फ्राई कर लिया है। एंड यहाँ पे मैं ऑनियन का पकौड़ा फ्राई कर रही हूँ, भजिया पकौड़ा कुछ भी बोल लीजिए, खाने में काफ़ी टेस्टी होता है, चाय के साथ मज़ा आ जाता है। तो इसे भी मैंने थोड़ा ज़्यादा गोल्डन ब्राउन करके फ्राई कर लिया है, देख सकते हैं। एंड ये टी टाइम स्नैक पूरा बेस्ट है, बहुत अच्छा लगता है। तो मैं आपको सर्व करके भी दिखा दे रही हूँ। मैंने यहाँ पे लिया है टमाटो चिली एंड गार्लिक की चटनी एंड प्याज का पकौड़ा, आलू का पकौड़ा, पटल का पकौड़ा और ग्रीन चिली। थोड़ा सॉल्ट ऐड कर दिया है ग्रीन चिली के ऊपर। तो चलिए मैं खा लेती हूँ, आप लोग भी बना के खा लीजिए। आते हैं डिनर की routine पे। तो मैंने यहाँ पे पैन चढ़ा दिया है, ऐड कर दिया है मैंने mustard oil three tablespoon and two green chilli and onion. ये एक मीडियम साइज़ का ऑनियन है। इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे, लाइट गोल्डन ब्राउन। एंड यहाँ पे मैं गोभी और आलू की सूखी सब्ज़ी बना रही हूँ, भुजिया टाइप, तो वो मैं अभी ऐड कर दूँगी। ऑनियन फ्राई हो चुका है, तो इसे एक स्टर दे देंगे, मिक्स कर देंगे इसको। एंड इसमें सॉल्ट ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग एंड मिक्स कर देंगे इसको। एंड इसको कवर करके चार पाँच मिनट कुक होने देंगे। Then यहाँ पे चार पाँच मिनट हो गए हैं एंड हल्का हल्का जो मेरा वेजिटेबल था वो भी सॉफ्ट हो चुका है।
तो इस टाइम पे मैं half tablespoon turmeric powder add कर दूँगी। अदरवाइज़ मैं इसमें और कोई मसाला ऐड नहीं करूँगी। ये पूरा अपना गोभी का जो फ्लेवर आ जाता है ना, उसी से काफ़ी टेस्टी हो जाता है। आप चाहो तो ऐड कर सकते हो, बट सजेशन यही है कि आप इसे बस turmeric and green chilli, onion और सॉल्ट के साथ ही कुक करें। काफ़ी आपको अच्छा लगेगा। प्लेन चपाती हो गया, रोटी, चपाती या पराठे किसी के साथ भी ये अच्छा जाता है। इवन ये दाल चावल के साथ भी अच्छा जाता है साइड डिश में। तो चलिए, यहाँ पे मैं आपको रोटियाँ दिखा रही हूँ कि मेरी रोटियाँ कैसे फूल रही है। तो जब आप आटा का डो लगाओ ना तो सीक्रेट है, आप इसमें थोड़ा सा ऑयल ऐड कर दो और आटा को लगभग thirty forty minutes resting time दे दीजिए, फिर आप रोटी बनाइए। आपकी रोटी ऐसी फुल फुल के आएगी। तो मैंने यहाँ पे रोटी बना लिया है अपने लिए एंड मेरे हस्बैंड को पराठा खाना था, पराठा और भुजिया। तो मैं अभी पराठे बनाऊँगी और मैंने आपको भुजिया दिखा रही थी। तो यहाँ पे मैंने पराठा बनाया है और आप देखना कि मेरे पराठे भी कितने अच्छे फूल फूल के आएँगे। मैं पराठा मस्टर्ड ऑयल में बना रही हूँ, आप घी या रिफाइंड ऑयल में बना सकते हैं। मुझे मस्टर्ड ऑयल का पराठा अच्छा लगता है। तो देखिए मेरा पराठा फट चुका है, फिर भी फूल रहा है। तो यहाँ पे मैं ऐसे ही सारे पराठे बना करके रेडी कर लूँगी और सारे के सारे पराठे मेरे फूल जाएँगे। अगर आपको रेसिपी अच्छा लगा, ये छोटा सा ब्लॉग अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट एंड शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल में नए आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। तो देखिए इसे मैंने पूरा रेड रेड करके सेक लिया है, काफ़ी टेस्टी लगता है। तो रेडी है मेरा नाइट का डिनर थाली। भुजिया है, दही है, प्याज है, ये पुलाव था मेरा कल का वो है एंड पराठा है। तो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर and thank you for watching.